क्या आप हर साल अपनी मेहनत की कमाई का एक बड़ा हिस्सा टैक्सेस में देते हुए थक चुके हैं? तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि अभी भी आपके पास 31 मार्च तक का समय है जहां पर आप सही तरीके से taxplanning करके उस बड़े टैक्स के हिस्से को बचा सकते हैं। आज हम बात करने वाले हैं सेक्शन 80C की, जो कि व्यक्तिगत करदाताओं और एचयूएफ के लिए टैक्स सेविंग के अवसरों का खजाना है। सेक्शन 80C का नाम सुनते ही सबसे पहला ख्याल जो मन में आता है वो जीवन बीमा का या पीएफ का आता है। हालांकि इसके अलावा भी बहुत सारे ऐसे साधन हैं जो आप अपनी ज़रूरतों के हिसाब से इस्तेमाल करके टैक्सेस को कम कर सकते हैं, और कुछ साधन ऐसे भी हैं जहां पर आपको एक भी रुपए का निवेश नहीं करना पड़ता है, फिर भी आपके टैक्सेस बच जाते हैं। तो चलिए पहले हम शुरुआत करते हैं ऐसे ही साधनों के साथ जहां पर आपको अपने पास से अभी कोई भी निवेश नहीं करना है और आप टैक्सेस को कम कर सकते हैं। अगर आप सैलरीड हैं तो वो पहला साधन ये है कि आपकी salary में से हर महीने पीएफ और nps के नाम से डिडक्शंस होते हैं, तो वो आप टोटल कर लीजिए कि पूरे साल में आपके पास से कितना डिडक्शन हुआ है, और अगर उसके बाद भी आपको ज़रूरत महसूस होती है कि हाँ ये जगह बच रही है, अभी मेरा पूरा 1.5 लाख नहीं हो पाया है, तो हम आगे जिन अन्य साधनों के बारे में बात करेंगे उनमें निवेश करके आप टैक्स की रिबेट ले सकते हैं। इसके अलावा आप दूसरा साधन जहां पर आपको अपने पास से एक भी नया पैसा नहीं लगाना है, तो अगर आपके घर में बच्चे हैं और वो स्कूल में पढ़ते हैं तो उनकी जो ट्यूशन फीस जाती है वो आप टैक्स की छूट में दिखा सकते हैं। 1.5 लाख रुपए तक की रिबेट मिल सकती है मैक्सिमम दो, दो बच्चों के ऊपर। और अगर आप हस्बैंड वाइफ दोनों जॉब में हैं और आपके 4 बच्चे हैं तो दोनों हस्बैंड वाइफ भी दो-दो बच्चों की टैक्स में छूट ले सकते हैं। तीसरा साधन है होम लोन। अगर आपके नाम से कोई होम लोन चल रहा है तो उसका आपने जो भी पूरे साल में प्रिंसिपल रिपेमेंट किया है उसको भी आप सेक्शन 80C में टैक्स की रिबेट में दिखा सकते हैं। तो ये तो वो साधन थे जहां पर आपको अपने पास से नया एक भी रुपया नहीं डालना है और आप फिर भी टैक्स सेव कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं कुछ परंपरागत साधनों की जहां पर आप निवेश करके टैक्स में छूट ले सकते हैं। तो वो परंपरागत साधनों में से एक साधन तो है वो है जीवन बीमा का। जीवन बीमा जो कम से कम अवधि के आते हैं वो 5 वर्षों की अवधि के होते हैं। 5 वर्षों से ऊपर की अवधि के लिए आप जा सकते हैं, 5 वर्ष से कम अवधि का कोई भी साधन नहीं होता है। और जीवन बीमा में भी दो तरीके के साधन होते हैं। एक होते हैं ट्रेडिशनल प्लान जहां पर आपको जो रिटर्न है वो 5 से 7% के बीच में मिलता है, और दूसरे साधन होते हैं ULIP plan, unit linked insurance plan. ये मार्केट लिंक्ड होते हैं और ये गारंटीड नहीं होते हैं। तो जो भी मार्केट के रिटर्न्स होते हैं उस तरीके के आपको रिटर्न मिलते हैं जो कि सारे एक्सपेंसेस को हटाने के बाद लगभग 8 से 10% के आप करीब रिटर्न बना सकते हैं। अगला परंपरागत जो साधन है वो है पब्लिक प्रोविडेंट फंड, जो कि आप किसी भी बैंक से या पोस्ट ऑफिस के द्वारा ले सकते हैं। पब्लिक प्रोविडेंट फंड में जो रिटर्न्स होते हैं वो गारंटीड होते हैं। आज के समय में उस पर 7.1% का इंटरेस्ट चल रहा है और ये इसकी अवधि जो है वो 15 वर्ष की होती है। हालांकि इसमें पहले 15 साल से पहले जो है आंशिक निकासी की सुविधा उपलब्ध होती है, लेकिन पूर्ण निकासी आप 15 साल के बाद ही कर सकते हैं। फिर इसके अलावा एक साधन है जिसको हम कह सकते हैं नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट्स। इसमें 5 साल का लॉक इन होता है और इसमें भी गारंटीड रिटर्न होता है जो कि आज की डेट में 7.7% का चल रहा है। ये भी आप किसी भी बैंक से या पोस्ट ऑफिस के माध्यम से खुलवा सकते हैं।
इसके अलावा जो साधन है, अगर आपके घर में बेटी है जो 10 साल से कम की है तो आप उसके नाम पर सुकन्या समृद्धि योजना ले सकते हैं और इसमें बहुत ही अट्रैक्टिव ब्याज दर है जो कि गारंटीड है, 8.2% का रेट ऑफ इंटरेस्ट है और इसकी जो मिनिमम टेन्योर है वो 8 साल का है। ये डिपेंड करेगा आपके बच्चे की उम्र के ऊपर। अब बात कर लेते हैं सीनियर सिटीजन सेविंग स्कीम्स की, जो कि सीनियर सिटीजन के लिए जैसा कि नाम बताता है, यहाँ पे 60 साल से ऊपर की अगर आपकी आयु है तो यहाँ पर भी आप निवेश कर सकते हैं। इसमें निवेश मैक्सिमम 30 लाख रुपए तक का कर सकते हैं। हालांकि जो टैक्स में छूट मिलेगी वो केवल 1.5 लाख रुपए तक की मिलेगी। इसकी भी अवधि जो है वो 5 साल की होती है। हालांकि 5 साल से पहले भी अगर आप पैसा कभी जरूरत पड़ा निकालना चाहें तो निकाल सकते हैं, लेकिन वहां पर आप पेनाल्टी के साथ पैसा निकालते हैं। अब आज के ज़माने के साधन की बात करूं तो MutualFunds के इक्विटी लिंक्ड सेविंग स्कीम्स आती हैं, जिनमें पूरे मार्केट की सबसे कम अवधि है, लॉक इन जो सबसे कम है। इसमें 36 महीने का लॉक इन होता है। 36 महीने के बाद आप पूर्ण रूप से निकासी इस फंड में से कर सकते हैं और यहाँ पर भी जो रिटर्न्स होते हैं वो गारंटीड नहीं होते हैं क्योंकि मार्केट से लिंक्ड रहते हैं। लेकिन ये देखा गया कि अगर आपने लंबी अवधि इसको होल्ड किया तो किसी भी परंपरागत साधन के मुकाबले में यहाँ पर रिटर्न सबसे अच्छे आपको मिलते हैं। बोनस टिप आपको मैं दे रहा हूं, यहाँ पर सेक्शन 80CCD 1B में आप 1.5 लाख के ऊपर भी टैक्स छूट ले सकते हैं। अगर आप अपना एक nps का अकाउंट ओपन करते हैं तो वहां पर ओवर एंड अबव 1.5 लाख आपको पचास हज़ार रुपये के कंट्रीब्यूशन करने पर भी टैक्स में छूट मिल सकती है। ये वो लोग भी कर सकते हैं जो एम्प्लॉयड हैं, जो अगर कहीं पे जॉब कर रहे हैं तो वहां पर भी वो कंट्रीब्यूशन अपना मैक्सिमम 1.5 लाख के ऊपर स्ट्रेच अगर करते हैं तो सेक्शन 80CCD 1B के तहत उनको टैक्स में छूट मिल सकती है। व्यक्तिगत करदाताओं के बारे में तो मैंने आपको बता दिया। अब बात कर लेते हैं कि एचयूएफ जो है वो किस तरीके से टैक्स सेव कर सकते हैं। एचयूएफ भी लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसीज ले सकते हैं अपने मेंबर्स के नाम पे। एचयूएफ जो है वो टैक्स सेविंग MutualFunds भी ले सकते हैं, मेंबर्स के नाम पर ppf अकाउंट भी ओपन करवा सकते हैं और अपने नाम से भी ppf अकाउंट ओपन करवा सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करना मत भूलिएगा, क्योंकि आपके एक लाइक से मुझे मोटिवेशन मिलता है आगे भी इसी तरीके के वीडियो बनाने में। Thank you.